नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर हमारे चैनल में। दोस्तों, वर्तमान समय में घर में बिल्ली पालने का चलन चल रहा है। काफ़ी लोग ऐसे होते हैं जो अपने घरों में बिल्ली रखना पसंद करते हैं। दोस्तों, बिल्ली को घर में रखने से या बिल्ली पालने से इसका प्रभाव हमारे ऊपर पड़ता है, इस बात की जानकारी काफ़ी कम लोगों को होती है। दोस्तों, वह ऐसे ही बिना सोचे समझे बिल्ली को घर में पाल लेते हैं। लेकिन दोस्तों, घर में बिल्ली पालना शुभ या अशुभ, इसकी जानकारी काफ़ी कम लोगों को होती है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि घर में बिल्ली का पालना शुभ है या अशुभ, तथा बिल्ली का घर में बच्चे देना शुभ है या अशुभ। इस बारे में आज के वीडियो में हम आपको विस्तार से जानकारी प्रदान करने वाले हैं। दोस्तों, इसके अलावा बिल्ली से जुड़ी अन्य और भी बातों पर आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे विस्तार से। तो आइए दोस्तों, बिना देरी किए हुए हम आपको इस बारे में संपूर्ण जानकारी प्रदान करते हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कृपया आप इसे लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे। दोस्तों, सबसे पहले वीडियो में जानते हैं कि घर में बिल्ली पालना शुभ है या अशुभ। मित्रों, अगर कोई अपने घर में बिल्ली पालता है तो यह बहुत ही अशुभ माना जाता है, क्योंकि घर में बिल्ली पालने से इसका जीवन पर बुरा असर पड़ता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ऐसा माना जाता है कि जिस घर में बिल्ली पाली जाती है तथा बिल्ली बार बार घर में आ रही है तो यह बहुत ही अशुभ है। दोस्तों, इससे घर में जहाँ जहाँ बिल्लियाँ घूमती हैं, उस जगह पर नकारात्मक ऊर्जा आती है तथा घर में मौजूद सकारात्मक ऊर्जा को हानि भी होती है। मित्रों, जिस घर में बिल्ली पाली जाती है, उस घर के सदस्यों के स्वास्थ्य पर भी बुरा असर पड़ता है। घर के सदस्य बार बार किसी बीमारी की चपेट में आ जाते हैं। दोस्तों, अगर बिल्ली घर में मल मूल त्याग करती है तो यह भी काफ़ी सारे संकट आने की संभावना को बरकरार रखता है। दोस्तों, ऐसा भी माना जाता है कि आपके घर की पालतू बिल्ली अगर अचानक से कहीं पर चली जाए तो समझ लीजिए आने वाले कुछ ही समय में आपके साथ कुछ अशुभ घटना घटित होने वाली होती है। दोस्तों, इसलिए जब भी आप अपने घर में बिल्ली पालें तो सोच समझ कर पालें, इससे आपको आर्थिक नुकसान भी हो सकता है।
आइए दोस्तों, वीडियो में जानते हैं कि बिल्ली का घर में बच्चे देना शुभ है या अशुभ। बिल्ली का घर में बच्चे देना शुभ माना जाता है। दोस्तों, अगर आपके घर में बिल्ली ने बच्चे को जन्म दिया है तो यह शुभ संकेत माना जाता है। अगर घर में बिल्ली बच्चे देती है तो समझ लीजिए कि आपके सभी संकट का अब निवारण होने वाला है तथा आपको सभी कार्य में सफलता मिलने वाली है। दोस्तों, आइए वीडियो में जानते हैं कि बिल्ली किस देवता की है सवारी। बिल्ली भगवान विष्णु की पत्नी लक्ष्मी की बड़ी बहन अलक्ष्मी की सवारी है। दोस्तों, आइए वीडियो में जानते हैं कि बिल्ली का शुभ संकेत क्या है। दोस्तों, अगर आप बिल्ली को उसके बच्चे के साथ देख लेते हैं तो ये शुभ संकेत माना जाता है। इसका मतलब है कि आपकी किसी पुराने मित्र या रिश्तेदार से मुलाकात होने वाली है तथा आपको कुछ अच्छी खबर भी मिल सकती है। वहीं अगर बिल्ली अपने घर में बच्चे को जन्म देती है तो यह भी शुभ संकेत माना जाता है। अगर दीपावली की रात आपके घर बिल्ली आ जाए तो यह भी शुभ माना जाता है। इससे आपको धन की प्राप्ति हो सकती है। अगर बिल्ली आपके बाएं तरफ से रास्ता काटती है और दाएं तरफ जाए तो यह शुभ संकेत माना जाता है। वहीं दोस्तों, अगर बिल्ली जेर को कपड़े में बांधकर अपनी बाजू पर बांधा जाए तो नजर दोष से बचाव हो सकता है। अगर किसी की कुंडली में राहु अशुभ है और राहु की वजह से परेशानी आ रही है तो राहु के अशुभ प्रभाव से बचने के लिए घर में बिल्ली पालनी चाहिए, क्योंकि बिल्ली राहु की सवारी मानी जाती है। तो दोस्तों, ये था आज का हमारा वीडियो जिसमें हमने आपको बताया कि घर में बिल्ली पालना शुभ है या अशुभ। साथ ही दोस्तों, ये भी बताया कि घर में बिल्ली के बच्चे देना शुभ है या अशुभ। हम आशा करते हैं कि आज की जानकारी आपको पसंद ज़रूर आई होगी। मैं मिलता हूं अगले वीडियो में किसी और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए good bye. Thanks for watching my video.